गैस हम अमारे डेली लाइप में ऐसे सेंटेंस का बहुत यूज करते हैं यहां पर हम कहते हैं कि वो कह कुछ रहा था और कर कुछ और रहा था मैं सोचता कुछ हूँ और करता कुछ और हूँ सारे नेता कहते कुछ है और करते कुछ और है इस प्रकर के sentences को हम English में कैसे कहेंगे इसके लिए कौन से structure की use करेंगे आज किस वीडियो में हम सिखने वाले हैं इस प्रकर के sentences को English में कहने के लिए आपको पहले लिखना पड़ेगा subject, इसके बाद helping work, helping work के बाद आपको use कर देनी है उसने कहा कुछ और और करा कुछ और He said something and did something else हमने यजना कुछ बनाई और हो कुछ और रहा है We planned something and it is happening something else मैं सोचता कुछ हूँ और करता कुछ और हूँ पता नहीं आज कल मुझे क्या हो रहा है So इस प्रकर की sentences को हम English में लिखेंगे I think something and do something else I think something and do something else वो के कुछ रहा था और कर कुछ और रहा था He was saying something and doing something else He was saying something and doing something else सारे नेता कहते कुछ है और करते कुछ और है All the leaders say something and do something else All the leaders say something and do something else